गोंडा जिला UTTAR PRADESH का प्रसिद्ध जिला है, जो 4000 किलोमीटर स्क्वायर के क्षेत्रफल में फैला हुआ है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नीचे दिख रहे बेल आइकन को भी ऑन कर दें, ताकि हमारे आने वाली नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। अवध के नवाबों के तहत गोंडा मूल रूप से गोरखपुर के निजामत का हिस्सा था, लेकिन 1801 में गोरखपुर को अंग्रेजों को सौंपने के बाद गोंडा बहराइच के साथ एकजुट हो गया था। गोंडा के वर्तमान जिले द्वारा कवर किया गया क्षेत्र प्राचीन कौशल साम्राज्य का हिस्सा था। गोंडा ने स्वतंत्रता के लिए भारतीय संघर्ष में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिसमें क्षेत्र के कई लोग सक्रिय रूप से शामिल थे। जिले की लिटरेसी रेट बहुत ही कम है, इसलिए भारत सरकार ने इसे पिछड़ा क्षेत्र कोष के माध्यम से अविकसित जिलों की श्रेणी में विशेष योजना बनाई है, जिसके माध्यम से गोंडा को फंड मिलता है और गोंडा फंड पाने में प्राप्तकर्ताओं में से एक है। गोंडा में छाछठ सरकारी प्राथमिक केंद्रों के अलावा पंद्रह अस्पताल, सत्ताईस आयुर्वेदिक अस्पताल, ग्यारह होम्योपैथिक अस्पताल और दो यूनानी अस्पताल शामिल हैं। गोंडा 2011 के जनगणना के अनुसार शिशु मृत्यु दर में टॉप 100 जिलों की सूची में शामिल है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2017 के अनुसार गोंडा भारत का सबसे गंदे शहरों में सूचीबद्ध है। जिले की आधिकारिक भाषा हिंदी है और अतिरिक्त आधिकारिक भाषा उर्दू है। जिले में अंठानवे परसेंट लोगों का मानना है कि उनकी मातृभाषा हिंदी है, जबकि दो परसेंट लोगों का मानना है कि वह उर्दू को पहले रखते हैं। यहाँ पे क्षेत्रीय भाषा अवधी बोली जाती है। गोंडा जिला काफ़ी संवेदनशील जिला है। यहाँ पर उनसठ परसेंट हिंदू हैं, जबकि सत्ताईस परसेंट मुस्लिम आबादी है। यहाँ पे अल्पसंख्यक समुदायों में तीन परसेंट क्रिश्चियन भी शामिल है। जिले की लिटरेसी रेट केवल उनसठ परसेंट है, जिसमें पैंसठ परसेंट पुरुष लिटरेसी रेट और पचपन परसेंट महिला लिटरेसी रेट है, जो राष्ट्रीय एवरेज से काफ़ी नीचे है। जिले में एक हज़ार पुरुषों पर मात्र आठ सौ निन्यानवे महिलाएं हैं, जो कि राष्ट्रीय औसत से काफ़ी निम्न है और यह गोंडा प्रशासन और UTTAR PRADESH सरकार के लिए काफ़ी चिंता का विषय है। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि गोंडा मानव सूचकांक में बहुत ही कम है। गोंडा में घूमने वाली कई अच्छी अच्छी जगहें हैं। यदि आप गोंडा आना चाहते हैं तो आपको जनवरी से मार्च तक का सबसे अच्छा समय रहेगा। दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी हमें comment करके अवश्य बताएं। धन्यवाद।